जय श्री हरि। Spiritual Gyan चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम एक ऐसे भक्त की कहानी सुनने जा रहे हैं जिसको लगता था कि बुरे वक्त में भगवान ने उसका साथ छोड़ दिया। तो एक भक्त था, वह भगवान कृष्ण को बहुत मानता था, बड़े प्रेम और भाव से उनकी सेवा किया करता था। एक दिन भगवान से कहने लगा, मैं आपकी इतनी भक्ति करता हूँ पर आज तक मुझे आपकी अनुभूति नहीं हुई। मैं चाहता हूँ कि आप भले ही मुझे दर्शन ना दें, पर ऐसा कुछ करें कि मुझे ये अनुभव हो जाए कि आप हो। भगवान ने कहा, ठीक है, तुम रोज सुबह समुद्र के किनारे सैर पर जाते हो। जब तुम रेत पर चलोगे तो तुम्हें दो पैरों की जगह चार पैर दिखाई देंगे। दो तुम्हारे पैर होंगे और दो पैरों के निशान मेरे होंगे। इस तरह तुम्हें मेरी अनुभूति होगी। अगले दिन वह सैर पर गया। जब वह रेत पर चलने लगा तो उसे अपने पैरों के साथ साथ दो पैर और भी दिखाई दिए। वो बहुत खुश हुआ। अब रोज ऐसा होने लगा। एक बार उसे व्यापार में घाटा हुआ, सब कुछ चला गया। वह सड़क पर आ गया। उसके अपनों ने भी उसका साथ छोड़ दिया। अब वह सैर पर गया तो उसे चार पैरों की जगह दो पैर दिखाई दिए। उसे बड़ा आश्चर्य हुआ कि बुरे वक्त में भगवान कृष्ण ने भी साथ छोड़ दिया। धीरे धीरे सब कुछ ठीक होने लगा। फिर सब लोग उसके पास वापस आने लगे। एक दिन जब वह सैर पर गया तो उसने देखा कि चार पैर वापस दिखाई देने लगे। उससे अब रहा नहीं गया। वह बोला, भगवान, जब मेरा बुरा वक्त था तो सबने मेरा साथ छोड़ दिया था, पर मुझे इस बात का गम नहीं था क्योंकि इस दुनिया में ऐसा ही होता है। पर आपने भी उस समय मेरा साथ छोड़ दिया था, ऐसा क्यों किया? भगवान ने कहा, तुमने ये कैसे सोच लिया कि मैंने तुम्हारा साथ छोड़ दिया? तुम्हारे बुरे वक्त में जो रेत पर तुमने दो पैरों के निशान देखे वो तुम्हारे पैरों के थे ही नहीं, वो मेरे पैरों के निशान थे। उस समय मैं तुम्हें अपनी गोद में उठाकर चलता था और आज जब तुम्हारा बुरा वक्त समाप्त हो गया तो मैंने तुम्हें नीचे उतार दिया, इसलिए तुम्हें फिर से चार पैर दिखाई दे रहे हैं। ईश्वर पर सदैव श्रद्धा रखो, वे सदैव आपके साथ हैं। जब भी बड़ों के साथ आप बैठो तो परमात्मा को धन्यवाद करो, क्योंकि कुछ लोग इन लम्हों को तरसते हैं। जब भी आप अपने काम पर जाओ तो परमात्मा का धन्यवाद करो, क्योंकि बहुत से लोग बेरोजगार हैं। परमात्मा का धन्यवाद करो जब भी तुम तंदुरुस्त हो, क्योंकि बीमार किसी भी कीमत पर सेहत खरीदने की इच्छा रखते हैं।
परमात्मा का धन्यवाद करो कि तुम जीवित हो। हर छोटी बड़ी खुशी के लिए ईश्वर का धन्यवाद जरूर करें। कैसी लगी कहानी? कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। इसी तरह से और कहानियों को सुनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching guys.